नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे GIRIRAJ पत्रिका जो कि हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका। देखिए, GIRIRAJ पत्रिका डिस्कस करेंगे, हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका है और अक्टूबर महीने का GIRIRAJ पत्रिका का ये हम फर्स्ट पार्ट आज डिस्कस करेंगे। इससे पहले जितने भी मंथ हुए हैं उन सबको हम GIRIRAJ पत्रिका में डिस्कस कर चुके हैं। हर एक क्वेश्चन को हमने डिटेल से भी देखा है। आज अक्टूबर महीने के फर्स्ट पार्ट से जो है डिस्कशन को स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या पूछा गया है, बोलते हैं recently who has sworn in as new chief justice of Himachal Pradesh high court. अभी हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस ने जो है वो शपथ ली है। तो यही यहाँ पर यही पूछा गया है कि अभी हाल फिलहाल में हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है। तो जस्टिस राजीव शकधर, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। जस्टिस राजीव शकधर ने जो है, हमने पहले भी पढ़ा था कि नए चीफ जस्टिस बनाए गए हैं, परंतु अभी तक उनकी जो है वो ओथ सेरेमनी नहीं हुई थी, उन्होंने शपथ नहीं ली थी। अब उनके द्वारा शपथ ली, ले ली जा चुकी है। तो आपने ध्यान रखना है कि जस्टिस राजीव शकधर जो है वो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस जो है वो बने हैं। यहाँ पर ही हम हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट और हाई कोर्ट के बारे में जो है वो अलग अलग बातें, अलग अलग पॉइंट जानेंगे जो exam पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। पहला तो ध्यान रखिए जब हाई कोर्ट के ये जज बने हैं, इन्होंने शपथ अभी ली है, तो इनकी शपथ किसके द्वारा ऑर्गेनाइज करवाई गई है। इनकी शपथ जो है वो हिमाचल प्रदेश के गवर्नर के द्वारा जो है वो ऑर्गेनाइज करवाई गई है। किसी भी स्टेट में, किसी भी स्टेट में अगर कोई भी जो है वो चीफ जस्टिस बनता है तो उनकी शपथ जो है वो कौन कंडक्ट करवाता है, कौन ऑर्गेनाइज करवाता है, तो वो गवर्नर ही जो है वो करवाते हैं। तो गवर्नर ने शपथ जो था वो ऑर्गेनाइज करवाई, ये ध्यान रखना है। गवर्नर कौन है हिमाचल प्रदेश के? हिमाचल प्रदेश के जो गवर्नर हैं वो हैं शिव प्रताप शुक्ल जी, उनका नाम ध्यान रखें। अब देखो ओथ जो होती है ना वो तो गवर्नर कंडक्ट करवाते हैं, परंतु इनको अपॉइंट कौन करता है? अपॉइंट की भी क्वेश्चन बनता है कि अपॉइंट कौन करता है, तो अपॉइंट प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है और जो ओथ होती है वो गवर्नर जो है वो कंडक्ट करवाते हैं। अभी आपने हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के बारे में भी ध्यान रखना है कि इसकी स्थापना जो था वो कब की गई थी। तो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की स्थापना जो था वो 1971 में जो था वो की गई थी। अच्छा, 1971 में जो था वो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की स्थापना की गई थी। एग्जैक्टली इसकी स्थापना कब की गई थी ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो पच्चीस जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के जो था वो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की जो था वो स्थापना की गई थी और इसके जो पहले चीफ जस्टिस बने थे वो कौन बने थे? तो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस का नाम भी आपने ध्यान रखना है, वो बने थे जस्टिस हिमदुल्ला बेग। तो हिमदुल्ला बेग का नाम भी पता चल गया, अभी जो बने हैं वो भी पता चल गया, गवर्नर का भी पता चल गया। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोलते हैं Pratibha Ranta has acting in Bollywood film Laapataa Ladies belong to. तो बोलते हैं प्रतिभा रांटा ने बॉलीवुड फिल्म लापता लेडीज में जो है वो अभिनय किया है। अब ये कहाँ से संबंध रखती हैं? देखो प्रतिभा रांटा अभी जो है वो चर्चा में आई, GIRIRAJ पत्रिका में भी इनके बारे में जो था वो आया था, क्योंकि मुख्यमंत्री ने इनको बधाई दी है। मुख्यमंत्री ने इनको बधाई दी है क्योंकि ये जो इनकी मूवी है जिसमें इन्होंने काम किया है लापता लेडीज़, लापता लेडीज़ को जो है वो दो हज़ार ऑस्कर के लिए जो है वो चुना गया है। तो इसमें इन्होंने अभिनय किया है, इसमें इन्होंने एक्टिंग की है, इसलिए जो है ये प्रतिभा रांटा चर्चा में आई। अब प्रतिभा रांटा जो है वो शिमला जिले से संबंध रखती है, परंतु शिमला में भी कहाँ से ये संबंध रखती हैं? शिमला के रोहड़ू से संबंध रखती हैं। ऑप्शन ए जो है वो सही सही आंसर होगा। थोड़ा सा डिटेल से देखेंगे, बोलते हैं हिमाचल प्रदेश की ये एक बेटी है प्रतिभा रांटा, और इन्होंने जो है वो अपनी एक्टिंग से सभी को इम्प्रेस किया है। बॉलीवुड की फिल्म है लापता लेडीज, जो कि ऑस्कर 2025 के लिए जो है वो सिलेक्ट हुई है, उसमें इन्होंने अभिनय किया है। ये जो है वो संबंध रखती है, एक छोटा सा गांव है दरोटी, जो कि रोहड़ू डिस्ट्रिक्ट शिमला में जो है वो पड़ता है, वहाँ से संबंध रखती हैं, इसलिए जो है ये चर्चा में आई। अगर रोहड़ू की ही बात हो रही है तो रोहड़ू का नाम सुनते ही एक इंपॉर्टेंट और भी पर्सनैलिटी हैं जिनके बारे में exam में पूछा जाता है, वो भी मन में आनी चाहिए, वो है रेणुका सिंह ठाकुर। रेणुका सिंह ठाकुर भी जो है वो इंपॉर्टेंट है। ये जो है वो कौन सी खेल से संबंध रखती हैं? ये जो है वो क्रिकेट से संबंध रखती हैं और भारतीय राष्ट्रीय जो क्रिकेट टीम है महिलाओं की, उसमें जो है उन्होंने पार्टिसिपेट किया हुआ है। तो ये भी रोहड़ू से संबंध रखती हैं, डिस्ट्रिक्ट शिमला से। तो इनके बारे में भी क्वेश्चन डेफिनेटली बन सकता है कि रेणुका शर्मा जो है वो कहाँ से संबंध रखती हैं। रेणुका सिंह नाम है इनका। रेणुका सिंह कहाँ से संबंध रखती हैं और रेणुका सिंह ठाकुर कौन से जिले से संबंध रखती हैं या फिर कौन सी खेल से संबंध रखती हैं, वो भी पता होना चाहिए। क्रिकेट से ये संबंध रखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं रिसेंटली माता श्री चिंतपूर्णी महोत्सव गेट स्टेटस ऑफ। तो बोलते हैं कि हाल ही में श्री माता चिंतपूर्णी का जो महोत्सव होता है उसको कौन सा दर्जा जो है वो दिया गया है। अभी देखो नवरात्रि थे तो माता नवरात्रों में जो था वो हमारे अलग अलग जो शक्तिपीठ थे वहाँ पर जो है वो फेर हुए। तो श्री माता चिंतपूर्णी का जो महोत्सव होता है उस महोत्सव को जो है वो स्टेट लेवल का दर्जा जो है वो दिया गया। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। उसको राज्य स्तरीय दर्जा जो है वो दिया गया है, ये ध्यान रखना है, उसको राज्य स्तरीय दर्जा जो है वो दिया गया है। क्वेश्चन बन सकता है ये भी कि कौन सा दर्जा जो है वो इसको दिया गया है। तो राज्य स्तरीय दर्जा आपने ज़रूर ध्यान रखना है कि राज्य स्तरीय दर्जा इसको मिला है। अच्छा, चिंतपूर्णी मंदिर जो है वो पड़ता कहाँ पर है? चिंतपूर्णी मंदिर का ध्यान रखना है कि ये माता चिंतपूर्णी का मंदिर जो है वो ये डिस्ट्रिक्ट ऊना में जो है वो आता है। डिस्ट्रिक्ट ऊना में आता है तो डिस्ट्रिक्ट ऊना से उप मुख्यमंत्री भी हैं। हरोली कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो इनकी आती है, हरोली कॉन्स्टिट्यूएंसी इनकी आती है, परंतु ये भी ध्यान रखना है कि लैंग्वेज आर्ट एंड कल्चर की जो मिनिस्ट्री है वो भी इनके पास ही है। ये जो मुकेश अग्निहोत्री है ना, इनके पास जल शक्ति मिनिस्ट्री भी आती है, इनके पास जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री है वो भी आती है, और इन्हीं के पास जो है वो आपने ये भी ध्यान रखना है कि ये language art and culture ministry भी जो है ये इन्हीं के पास जो है वो आती है। तो चिंतपूर्णी माता का मंदिर ऊना में पड़ता है, ये पता चला। शक्तिपीठों की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में माता नैना देवी का मंदिर है जो कि बिलासपुर में पड़ता है। हिमाचल प्रदेश में ही माता ज्वालामुखी का मंदिर है जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है। माता ब्रजेश्वरी देवी का मंदिर है जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में ही जो है वो पड़ता है। माता चामुंडा देवी का मंदिर है जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में ही जो है वो पड़ता है। और माता चिंतपूर्णी का मंदिर है जो कि डिस्ट्रिक्ट ऊना में जो है वो पड़ता है। तो इन मंदिरों के बारे में भी ध्यान रखना है कि ये अलग अलग मंदिर जो है वो कौन कौन से जिलों में, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में जो है वो आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या बोलते हैं। बोलते हैं NABARD has extended support to the state government for the establishment of state art fisheries training centre at carp farm at. तो बोलते हैं कि नाबार्ड ने कार्प फार्म में आधुनिक मत्स्य पालन प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना के लिए राज्य को समर्थन दिया है। ये कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो इसकी बात कही है कि गगरेट में स्थापित किया जाएगा। ऑप्शन ए सही आंसर है। पहले तो देखिए आप इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट है, ये कांस्टेबल के exam के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर हम कॉन्टेक्स्ट डिस्कस करते हैं कि क्यों ये चर्चा में आया था। नाबार्ड के द्वारा अपने सपोर्ट दी गई है हिमाचल प्रदेश सरकार को कि एक स्टेट लेवल का आ, जो है वो फिशरीज ट्रेनिंग सेंटर जो कार्प मछली है उसका बनाया जाए वो, और वो गगरेट में बनाया जा रहा है, गगरेट डिस्ट्रिक्ट ऊना में बनता है। 31 मार्च 2025 तक जो है उसको बना लिया जाएगा। Fisheries and aquaculture infrastructure development fund के तहत इसको बनाया जाएगा, जिसको FAIDF भी कहा गया। इतना सा कॉन्टेक्स्ट आपने exam पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना है। अब देखिए GIRIRAJ पत्रिका में ये क्यों आया, क्योंकि सरकार कहती है कि मत्स्य पालन के लिए जो है वो सरकार बढ़ावा जो है वो दे रही है, और ये भी कहा जाता है कि मत्स्य पालन के लिए तालाब का निर्माण करने के लिए अगर जो कोई भी इकाई बनाता है, ऐसा कोई तालाब बनाता है, तो उसके ऊपर जो सब्सिडी दी जाती है उसका 80% जो है वो सरकार देगी। एक तो ये सब्सिडी का कॉन्टेक्स्ट आपने ध्यान रखना, दूसरा ये नाबार्ड के द्वारा जो सहायता दी जाती है वो दी जा रही है। ये एक कार्प फिश फार्म बनाया जा रहा है गगरेट में जो कि 31 मार्च 2025 तक बन जाएगा, उसके लिए दी जा रही है। तो इतना सा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से अगर पूछा गया तो यहीं से जो है वो कवर हो जाएगा। एक और क्वेश्चन बन जाता है कि देवली, देवली जो है वो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। देवली में जो है वो कार्प फिश फार्म है। ये कार्प फिश फार्म कब स्थापित किया गया था? तो देवली में ये जो कार्प फिश फार्म स्थापित किया गया था ये जो था वो 1960 में जो था वो स्थापित किया गया था, 1960 में ये स्थापित किया गया था। देवली कौन से जिले में पड़ता है? देवली बिलासपुर जिले में पड़ता है। और कौन सी खड्ड के किनारे ये स्थित है? तो अली खड्ड के किनारे जो है ये स्थित है। अली खड्ड जो है वो किसकी सहायक नदी है? ये सतलुज की जो है वो सहायक नदी है। तो इतना सब यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट फैक्ट ध्यान रखने हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं HP Milkfed operation commenced on. तो बोलते हैं कि एचपी मिल्कफेड जो है इसका ऑपरेशन का, इसका संचालन जो है वो कब से शुरू हुआ था? अगर हम एचपी मिल्कफेड की बात करते हैं कि इसका संचालन जो था वो कब से शुरू हुआ था, तो अक्टूबर 2 से जो था वो इसका संचालन स्टार्ट हो गया था। परंतु अक्टूबर 2 कौन सा ईयर था? अक्टूबर 2 1983 से इसका संचालन स्टार्ट होता। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अभी हम मिल्क फेड के बारे में थोड़ा सा जानते हैं और फिर हम जानेंगे कि क्यों ये GIRIRAJ पत्रिका में जो था वो आया था। देखो एचपी मिल्क फेड की अगर हम बात करते हैं तो एचपी मिल्क फेड को जो था वो रजिस्टर्ड जो किया गया था इसको एक तरह से, तो वो 1980 में इसको रजिस्टर्ड जो था वो कर दिया गया था। परंतु इसने अपना काम, इसने अपना संचालन जो स्टार्ट किया था वो अक्टूबर 2 1983 से जो था वो किया गया था। और उस टाइम इसने जो संचालन स्टार्ट किया था वो किस तरह से किया था, इसको जो भी काम गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता था डिस्ट्रिक्ट मंडी, बिलासपुर, हमीरपुर, सिरमौर, सोलन में और शिमला के कुछ पार्ट्स में उस काम को जो था ये करता था। ऊना डिस्ट्रिक्ट को, ऊना डिस्ट्रिक्ट को भी ट्रांसफ़र कर दिया गया इस फेडरेशन को, वो मई 1 1988 को किया गया था। और बाकी जो डिस्ट्रिक्ट बच जाते थे उनका जो भी फंक्शन था मिल्क से रिलेटेड, मिल्क की कलेक्शन करना, मिल्क की सेल करना, इस तरह का काम भी जो था वो इस फेडरेशन को स्टार्ट, इस फेड मिल्क, इस मिल्क फेडरेशन को जो था वो ट्रांसफ़र कर दिया गया सितंबर एक 1988 से लेकर जुलाई एक 1992 तक। परंतु जो हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बनता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, इसने संचालन कब स्टार्ट किया था और इसने इसकी रजिस्ट्रेशन कब हुई थी। तो इसकी रजिस्ट्रेशन 1980 में हुई थी और इसका जो ऑपरेशन था वो अक्टूबर दो 1983 को जो था वो स्टार्ट हो गया था। बस ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है। दूसरी ओर आपने मिल्क के बारे में भी ध्यान रखना है जो GIRIRAJ पत्रिका में आया था। कॉन्टेक्स्ट जो GIRIRAJ पत्रिका में आया था वो ये आया था कि दूध से बने हुए उत्पादों से जो है वो आय में बढ़ोतरी हो रही है, इस तरह से जो था वो बात कही गई थी, ग्रामीण स्तर पर बात की गई थी। और साथ में ही मंडी जिले में बात की गई थी, मंडी में भी जो है वो एक मिल्क प्लांट है, मंडी के चक्कर में जो है ये मिल्क प्लांट है, तो उस चक्कर मिल्क प्लांट की भी जो था वो बात की गई थी। तो ये भी ध्यान रखना है कि मंडी में कहाँ पर मिल्क प्लांट है, तो मंडी के चक्कर में जो है ये मिल्क प्लांट स्थित है। दूसरी ओर हमने ये भी पढ़ा है कि हिमाचल प्रदेश सरकार ने जो है ये कहा है कि हम गाय और भैंस का दूध जो है परचेज़ करेंगे। तो गाय और भैंस का दूध किस तरह से परचेज़ करने की बात कही गई है। गाय का दूध जो है वो फोर्टी फाइव रुपीज़ पर लीटर और भैंस का दूध जो है वो fifty five rupee per litre purchase करने की जो है वो सरकार ने बात कही है। तो ये भी क्वेश्चन exam में पूछा जाता है कि कितना कितना रुपए पर लीटर दूध जो है परचेज़ करने की सरकार ने बजट में बात कही है। तो वो गाय का दूध हो गया पैंतालीस रुपये पर लीटर और भैंस का दूध हो गया पचपन रुपये पर लीटर, ये भी नोट होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं क्या, बोलते हैं in which of the following tribe is Sen dance popular. तो ये सेन डांस बोलते हैं कौन सी ट्राइब में जो है वो पॉपुलर है। हिमाचल प्रदेश में अलग अलग जनजातियां जो है वो पाई जाती हैं, तो ये सेन डांस जो है वो कौन सी जनजाति में जो है वो पॉपुलर है। ये पंगवाल ट्राइब के बीच में जो है जो है वो पॉपुलर है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन और भी और भी तरह से जो है पूछा जा सकता है। क्वेश्चन पूछने की एक अलग फॉर्म हो सकती है कि कौन सी वैली में जो है ये सेन डांस परफॉर्म किया जाता है, तो ये पांगी वैली में जो है वो परफॉर्म किया जाता है। पांगी वैली, पांगी जो है वो कहाँ पर पड़ता है, चंबा में जो है पड़ता है। पांगी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर स्थित है, वो किल्लाड़ में स्थित है। कुछ एक ऐसे दर्रे हैं जो कि चंबा को जो है वो पांगी से जो है वो जोड़ते हैं, तो उन दर्रों के बारे में भी अक्सर हम पढ़ते रहते हैं, जैसे कि साच दर्रा हो गया। साच दर्रा जो है वो चंबा को पांगी से जो है वो जोड़ता है और ये मुख्य द्वार माना जाता है जो कि चंबा को पांगी से जोड़ता है। एक दराती दर्रा हो गया, दराती दर्रा जो है ये भी चंबा को पांगी से जो है वो जोड़ता है, तो ये भी चंबा को पांगी से जोड़ने वाला दर्रा आपने ध्यान रखना है। दूसरी ओर पंगवाल ट्राइब के बीच में आपने ध्यान रखना है कि पिठचुक हो गया, चोरी हो गया, ये मैरिज के टाइप है, ये मैरिज बाय कैप्चर है। एक डोगरी भी इनके बीच में मैरिज का टाइप है। टोपी लाना, टोपी लाना जो है वो विडो रीमैरिज इनके बीच में जो है कहलाता है। और इनके बीच में जो इंपॉर्टेंट ड्रेसेज हैं जिसमें कमेरी आ जाता है, चोली आ जाता है, जोजी आ जाता है, चलान आ जाता है, ये इनके बीच में इंपॉर्टेंट जो है वो जो ड्रेसेस के टाइप जो है वो आ जाते हैं। तो इनके इंपॉर्टेंट ड्रेसेस के टाइप भी हो गए, इनके बीच में जो मैरिज के टाइप है वो भी हो गया, विडो रीमैरिज का जो टाइप है वो भी हो गया।
जो पांगी वैली है उसके बारे में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो भी हो गया। अब हम चंद्रभागा नदी की भी यहाँ पर बात करते हैं, जिसको चेनाब नदी भी जो है वो कहा जाता है। चेनाब नदी देखो, पहले तो एक चंद्रा नदी होती है, एक भागा नदी होती है। ये चंद्रा और भागा नदियाँ जो है तांदी नामक स्थान पर जो है वो आपस में मिल जाती हैं। फिर ये लाहौल में बहती बहती चंबा में एंटर करती हैं। तो जब चंबा में ये एंटर करती हैं तो पांगी में ये एंटर करती हैं। पांगी में भुजिंद नामक स्थान पर जो है ये एंटर करती हैं। कौन सा? भुजिंद नामक स्थान पर जो है ये एंटर कर जाती हैं। और उसके बाद जो है ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में जो है वो बहती है। चंबा डिस्ट्रिक्ट में बहने के बाद चंबा को भी ये छोड़ देती है और उसके बाद ये कश्मीर की पोडर वैली में एंटर कर जाती है। तो चंबा को कहाँ पर छोड़ती है? चंबा को संसारी नाला के समीप जो है ये छोड़ देती है और कश्मीर की पोडर वैली में जो है वो एंटर कर जाती है। दूसरी ओर आपने क्या ध्यान रखना है कि जो चेनाब नदी है ये हिमाचल प्रदेश की इन टर्म ऑफ वॉल्यूम जो है वो सबसे लार्जेस्ट नदी है। तो इन टर्म ऑफ वॉल्यूम सबसे बड़ी नदी कौन है वो भी पता होना चाहिए। और इन टर्म ऑफ वॉल्यूम तो चेनाब नदी है, परंतु अगर हम ऐसे देखेंगे ना लंबाई वाइज, तो लंबाई सबसे लंबी नदी जो हिमाचल में बहती है वो सतलुज नदी जो है वो बहती है। अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं how much grant provided for children under the age of 18 under Mukhyamantri Sukh Shiksha Yojana. तो एक मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना जो है वो चलाई गई है। अब क्या पूछा गया है कि मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना के तहत 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कितना अनुदान प्रदान किया गया है। देखो ये जो 18 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं ना उनको कितना अनुदान जो है वो दिया गया है। अब देखो मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना के तहत 1000 पर मंथ जो है वो दिया जाता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। 1000 पर मंथ जो है वो दिया जाता है और मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना के तहत बच्चों को जो है मुफ्त शिक्षा का प्रोविजन रखा गया है। इसके तहत क्या क्या प्रोविजन रखे गए हैं वो हम जानते हैं, किस तरह से जो है वो इसमें फ़ायदा मिलता है। ये जो मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना चलाई गई है इसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी, विडोज डेस्टिट्यूट वुमेन हो गई, डाइवोर्स्ड वुमेन हो गई, डिसेबल्ड पेरेंट्स हो गए, उनके बच्चों को जो है वो यहाँ पर सपोर्ट किया जाएगा। और इसमें जो एलिजिबल वुमेन एक चिल्ड्रन का क्राइटेरिया रखा गया है वो फैमिली की इनकम एक लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, family income not exceeding one lakh per annum जो है वो नहीं होनी चाहिए। और इस योजना में ये रखा गया है कि बच्चे जो कि 18 साल तक के हैं उनको जो है वो एक हज़ार रुपया दिया जाएगा ताकि वो अपना न्यूट्रिशन, एजुकेशन, हेल्थ वगैरह को देख सकें। इसके अलावा भी जो है वो आपने ध्यान रखना है कि विधवा विधवा महिलाओं के जो बच्चे हैं उनको सताईस वर्ष की आयु तक जो है वो मुफ्त शिक्षा प्रदान की जाएगी, ये भी सरकार जो है कहती है। अगर ये बच्चे केंद्र वो राज्य के चिकित्सा जैसे कि इंजीनियरिंग कॉलेज हो गया, एनआईटी हो गया, आईआईएम हो गया, आईआईटी हो गया, नर्सिंग लेवल पर जो है वो इस तरह के पाठ्यक्रम हो गए, वहाँ पर भी इनको सुविधाएं देने की बात कही गई है। इस योजना के तहत हॉस्टल में रहने वाले बच्चों का खर्च भी सरकार उठाएगी, ये भी जो है वो कहा जाता है। तो अलग अलग तरह का फ़ायदा जो है इस मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना के तहत दिया जाता है। तो इस मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना में एक तो अठारह साल तक एक हज़ार रुपया और सताईस साल तक जो फ्री एजुकेशन है वो दी जाती है। किस किस को दी जाती है, क्या क्या क्राइटेरिया रखा गया है वो हमने जान लिया।
यहाँ से ही ये तो एक आर्टिकल हो गया, डॉक्टर यशवंत सिंह परमार हमने योजना पढ़ी थी जो ऋण दिया जाता है, एजुकेशन लोन दिया जाता है उस योजना के तहत, तो वो कितने परसेंट ब्याज पर दिया जाता है, वो एक परसेंट ब्याज पर दिया जाता है। हज़ारों बार मैंने बताया है, इनफैक्ट हमने कोई पाँच दस बार अभी तक पढ़ लिया होगा और एक बार exam में भी ये पूछा जा चुका है। तो इस तरह से कंटिन्यू अगर फीड लेते रहेंगे तो ये चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा एक एक बूंद बूंद से गड़ा भरेगा और हिमाचल करंट अफेयर में कभी दिक्कत आ ही नहीं सकती। अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं around what percentage of Himachal Pradesh land mass is officially designated forest land. तो बोलते हैं कि अबाउट हिमाचल प्रदेश की जो है कितनी परसेंट लैंड जो है उसको फॉरेस्ट लैंड के रूप में जो है वो नामित किया गया है। तो हिमाचल प्रदेश की अबाउट 68.16% लैंड जो है वो फॉरेस्ट लैंड के रूप में जो है वो नामित की गई है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब ये क्यों GIRIRAJ पत्रिका में आया? देखो GIRIRAJ पत्रिका में ना पहले ही पेज पर मतलब बहुत लंबे चौड़े अक्षरों में फॉरेस्ट को लेकर जो था वो बात की गई थी। तो फॉरेस्ट को लेकर जो बात की गई थी वहाँ से जो मुझे इंपॉर्टेंट लगा, वहाँ से जो इंपॉर्टेंट लगा वही मैं डिस्कस कर रहा हूँ। जो हम तो देखो चाहे वो डेली न्यूज़पेपर हो गया चाहे GIRIRAJ पत्रिका हो गई, हम तो वही कंटेंट उठाएंगे जो हमारे exam पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। तो हमने यहाँ पर पढ़ लिया कि हिमाचल की कितनी लैंड ऐसी है जिसको ऑफिशियली डेजिग्नेट किया गया है फॉरेस्ट लैंड के रूप में, तो वो 68.16% लैंड है। अच्छा, फॉरेस्ट कवर कितना है हिमाचल प्रदेश में? तो हिमाचल प्रदेश में जो फॉरेस्ट कवर है वो है 15,443 स्क्वायर किलोमीटर, जो कितना परसेंट कवर करता है, जो कि 27.74% जो है वो कवर करता है। उसी तरह आपने ये ध्यान रखना है कि फॉरेस्ट कवर कितना है, वो है 15,443, और जो फॉरेस्ट लैंड है वो कितनी है, वो है 68.16%। अगर in term of square kilometre अगर आप देखेंगे तो कितनी ये आती है, ये आती है 37,948 स्क्वायर किलोमीटर। तो ये भी आपने ध्यान रखना है, in term of square kilometre ये इतना है और इन टर्म ऑफ परसेंटेज ये 68.16% जो है वो आ जाता है। तो ये दोनों ही चीज़ें, चाहे वो फॉरेस्ट, फॉरेस्ट लैंड हो गई चाहे वो फॉरेस्ट कवर हो गया, वो कितना है वो पता होना चाहिए। अब एक और क्वेश्चन जो एच एस exam में पूछा गया था, एच एस exam में क्या क्वेश्चन पूछा गया था, वहाँ पर फॉरेस्ट का ही डाटा पूछा गया था कि हिमाचल प्रदेश में जो है वो वेरी डेंस फॉरेस्ट पूछे गए थे कि कितने आते हैं। वेरी डेंस फॉरेस्ट आपने ध्यान रखना है कि जो वेरी डेंस फॉरेस्ट है वो 3163 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो आते हैं। अगर वेरी डेंस के बाद पूछा गया था वहाँ पर डेंस मॉडरेट डेंस फॉरेस्ट, जो मॉडरेट डेंस फॉरेस्ट है वो कितने आते हैं, तो वो 7100 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो आते हैं मॉडरेट डेंस फॉरेस्ट, ये ध्यान रखना है। और ओपन फॉरेस्ट भी पूछा गया था, ओपन फॉरेस्ट कितना है हिमाचल प्रदेश में, तो वो है 5180 स्क्वायर किलोमीटर। तो ये तीनों चीज़ें ध्यान रखनी है, चाहे वो वेरी डेंस फॉरेस्ट हो गया 3163 किलोमीटर, चाहे वो मॉडरेट डेंस फॉरेस्ट हो गया 7100 स्क्वायर किलोमीटर, चाहे वो ओपन फॉरेस्ट हो गया 5180 स्क्वायर किलोमीटर। तो ये तीनों के तीनों आपको पता होना चाहिए। एच एस में पूछे गए हैं ये तीनों के तीनों एक साथ, परंतु इंडिविजुअली पूछा जाए तब भी आपको पता होना चाहिए very dense forest, moderate dense forest, open forest कितना है, ये क्वेश्चन बन सकता है exam में। ठीक है जी, तो ये एक डाटा हो गया।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following river confluence at Khab. तो बोलते हैं कि कौन सी नदियां जो हैं वो खाब नामक स्थान पर उनका संगम है, खाब नामक स्थान पर मिलती हैं। संगम मतलब जहां पर वो मिलती हैं आकर। तो जैसे कि हमने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है कि जो जो चंद्रा और भागा नदियां हैं वो तांडी नामक स्थान पर आकर मिलती हैं। वैसे ही इनमें से एक नदी ऐसी भी है जो सतलुज के साथ मिलती है खाब नामक स्थान पर, तो ये है स्पीति नदी। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। स्पीति नदी देखो कुंजुम रेंज से जो है वो निकलती है। अब ये कुंजुम रेंज से जो है वो नदी निकलती है, लाहौल में बहती है। लाहौल में बहने के बाद जो है इसमें इसकी सहायक नदियाँ भी बनती हैं, जैसे, जैसे कि तेगपो इसकी सहायक नदी है स्पीति की, तेगपो इसकी सहायक नदी है। एक इसकी कब्जियान सहायक नदी है, कब्जियान भी इसकी सहायक नदी है। ये दो इसकी सहायक नदियां हैं और ये दोनों नदियां जो है वो खाब नामक स्थान पर जो है वो मिल जाती हैं आकर। खाब जो है वो नामगिया के समीप जो है वो पड़ता है। खाब नामगिया के समीप किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और यहाँ पर ये आपस में मिलती हैं। उसी तरह अलग अलग नदियाँ हो गई जो कि सतलुज के साथ मिलती हैं, जैसे कि बसपा नदी हो गई। बसपा नदी जो है वो सतलुज के साथ मिलती है कड़छम के समीप आकर, वो भी ध्यान रखना है। कड़छम के साथ आकर मिलती है। और नोगली नदी एक हो गई, नोगली नदी जो है वो रामपुर बुशहर से थोड़ा नीचे की साइड जो है वो सतलुज नदी के साथ मिल जाती है। तो ये नदियां हो गई सतलुज के साथ मिलती हैं। सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है इन टर्म ऑफ जो लेंथ बहती है 320 किलोमीटर के आसपास ये बहती है। ये रक्सताल लेक से जो है वो निकलती है, मानसरोवर के समीप जो है ये पड़ता है, वहाँ से ये निकलती है। और इसकी अलग अलग सहायक नदियाँ जैसे कि बसपा हो गया, स्पीति हो गया, नोगली हो गया, वेंगर हो गया, रूपा हो गया, यूला हो गया, मुलगांव हो गया, कसांग हो गया, तैंती हो गया, तिरुंग हो गया, ये सारी नदियाँ जो हैं वो इसमें आकर जो है वो मिलती हैं। ये इसकी सहायक नदियाँ हैं। तो बहुत ज़्यादा सहायक नदियाँ हैं, ये अलग अलग जिलों में होकर बहती है। फिर नदी ये किन्नौर में आती है, शिमला में आती है, मंडी को टच करती हुई जाती है, बिलासपुर में आती है और उसके बाद ये छोड़कर पंजाब की ओर जो है वो बह निकल जाती है। तो इस तरह से जो है ये नदियाँ हो गई, परंतु कौन सी नदी कहाँ पर मिलती है वो भी हमने क्लियर कर लिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोलते हैं ये अब वन लाइनर क्वेश्चन जो है वो चलते हैं। वन लाइनर क्वेश्चन मैं आपके साथ WhatsApp GROUP पर भी जो है वो शेयर करूंगा। WhatsApp GROUP ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है। अदरवाइज अगर आप हमारे साथ TELEGRAM में जुड़े हुए हैं तो TELEGRAM पर देखना, सबसे ऊपर पिन कर कर ही जो है वो आपको मिल जाएगा WhatsApp GROUP का लिंक, तो वहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप बोलते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में बोलते हैं याक वो पहाड़ी गौ के संयोग से बनी एक संकर प्रजाति की जो है वो नस्ल बनाई गई है, उसका क्या नाम है, तो उसको चौरी कहते हैं। याक और पहाड़ी गौ के संयोग से जो है बनाई गई है और इसको चौरी जो है वो कहा जाता है। अपर एरिया में ज़्यादा पांगी साइड देखने को मिलती है ये। आगे बोलते हैं कुटलैहड़ रियासत की स्थापना किसने की थी, तो कुटलैहड़ इंपॉर्टेंट एक प्रिंसली स्टेट है हमारा, और कुटलैहड़ रियासत की स्थापना जसपाल ने की थी। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, जसपाल नामक एक ब्राह्मण थे जिनके द्वारा इस कुटलैहड़ रियासत की जो था वो स्थापना की गई थी। कुटलैहड़ कांगड़ा से ही अलग हुई एक रियासत है और कांगड़ा रियासतों में ये सबसे छोटी रियासत जो है वो आती है।
कुटलैहड़ रियासत प्रेजेंट टाइम में अगर आप देखेंगे तो ऊना जिले का जो अधिकतर हिस्सा है, ऊना जिले का हिस्सा जो है वो कुटलैहड़ रियासत से ही जो है वो आया है। ठीक है जी, तो कुटलैहड़ रियासत क्लियर हो गई। आगे बोलते हैं भारत में जो नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी जिसको कहते हैं, एनसीबी नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो, इसके जो प्रमुख बनाए गए हैं वो कौन बनाए गए हैं? तो एनसीबी के जो प्रमुख बनाए गए हैं वो अनुराग गर्ग को जो है वो बनाया गया है, अनुराग गर्ग बनाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है काकरापार परमाणु संयंत्र भारत के किस जिले में जो है, पर किस प्रदेश में जो है वो स्थित है? तो काकरापार परमाणु संयंत्र जो है वो गुजरात स्टेट में स्थित है, ये गुजरात स्टेट में जो है वो स्थित है। आगे बोलते हैं किसी भी जीव के डीएनए में विद्यमान जीन के अनुक्रम को क्या कहते हैं? उसको जीनोम जो है वो कहा जाता है, वो जीनोम कहलाता है। किसी भी जीव के डीएनए में जो विद्यमान जीन होते हैं उसको जो है वो जीनोम कहा जाता है, ये आपने ध्यान रखना है, जीनोम उसको कहते हैं। राष्ट्रीय प्रसारक जो दूरदर्शन है जिसको डीडी भी कहते हैं दूरदर्शन, तो नेशनल जो दूरदर्शन है उसको जो सार्वजनिक प्रसारण किया गया था वो कब किया गया था? वो 15 सितंबर 1959 को जो था वो किया गया था। पंद्रह सितंबर 1959 को उसको स्टार्ट कर दिया गया था। ठीक है जी, अगले बोलते हैं क्वेश्चन में, बोलते हैं पुर्तगाल ने किस प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी के सम्मान में सात यूरो का सिक्का जो है वो जारी किया है? तो पुर्तगाल से जो फुटबॉल के खिलाड़ी होंगे ऑब्वियसली उनके बारे में, उनके उनको लेकर ही ये सिक्का किया गया होगा जारी। तो वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ध्यान रखना है कौन सी कंट्री के लिए खेलते हैं, तो ये पुर्तगाल कंट्री के लिए जो है वो खेलते हैं, पोर्टुगीज कंट्री के लिए जो है ये खेलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये जो भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान है, कई बार देखो मैच करने को जो है वो दे देंगे कि नेशनल गंग अलग अलग इंस्टीट्यूट दे देंगे, तो नेशनल गन्ना अनुसंधान भी एक ऑप्शन में होगा। ये जो है वो लखनऊ में स्थित है, लखनऊ उत्तर प्रदेश में पड़ता है, तो मैप में भी आपको जो है वो पता होना चाहिए उत्तर प्रदेश कहाँ पर है। आगे बोलते हैं विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड फोटोग्राफी डे जो है वो कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड फोटोग्राफी डे जो है वो 19 अगस्त को जो है वो मनाया जाता है। 19 अगस्त को वर्ल्ड फोटोग्राफी डे जो है वो मनाया जाता है और ये इंपॉर्टेंट डे है जो 19 अगस्त को जो है वो मनाया जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following pass connect Naggar and Malana. तो कौन सा दर्रा जो है वो नग्गर और मलाना को आपस में जोड़ता है? इससे पहले जो GIRIRAJ पत्रिका थी उस GIRIRAJ पत्रिका में हमने क्या किया था, इन क्वेश्चंस को देखा था। वहाँ पर जो था वो मलाना और नगर की बात की गई थी, तो मैंने वो दर्रा भी बताया था जिस दर्रे की बात GIRIRAJ पत्रिका में की गई थी। तो अभी आप कमेंट करके जो है उस दर्रे का नाम बताएंगे। मैंने बहुत अच्छे से ये आपको याद करवाया है, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। और TELEGRAM पर अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो TELEGRAM पर हमें ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से सर्च करना इस तरह से at the rate all exam thirty one, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। TELEGRAM पर ज़रूर ज्वाइन कर लेना, TELEGRAM पर ही आपको हमारा WhatsApp GROUP का लिंक भी मिल जाएगा, तो WhatsApp GROUP पर भी हमारे साथ जुड़ जाइए अगर नहीं जुड़े हैं, वहाँ पर भी आपको important points, important quizzes time to time मिलते रहेंगे। That's all, thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.